तो आ गए आप लोग? हाँ जी आ गए। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ since and for में difference. Since and for, since और For में क्या अंतर होता है, आइए दोस्तों देखते हैं। For और since. I have studied English grammar for ten years और since का I have studied English grammar since nineteen ninety eight. ऐसे नहीं समझ आया, मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। For का मतलब होता है कितने देर से, कितने टाइम से, ड्यूरेशन, समय की अवधि के लिए, इन सब पर For का प्रयोग होता है। A since a point of time, निश्चित समय से, जिसमें से जिसमें से आता है उसमें since का प्रयोग होता है। जैसे टू ओ क्लॉक से, जैसे राम सुबह से बाहर घूम रहा है, इसमें भी से आया, से में since का प्रयोग होता है। ठीक है दोस्तों, आपको मैं For का बताता हूँ। I have studied English grammar for ten years. कितने, इसमें देरी बताइए, कितने वक्त से, कितने टाइम की ड्यूरेशन बताइए, इसमें स्टार्टिंग नहीं बताया है। For टेन इयर्स हमको पता नहीं है, पर टेन इयर्स इसने बता दिया। मैं टेन ईयर्स से स्टडी english grammar का स्टडी कर रहा हूँ, तो इसमें For का use होगा। और I have studied English grammar since nineteen ninety eight, इसमें हमें स्टार्टिंग बताइए, वह english grammar nineteen ninety eight से ही पढ़ रहा है, इसमें भी से आएगा, इसलिए इसमें since का प्रयोग होगा। जिसमें से आता है उसमें since का प्रयोग होता है। आइए दोस्तों, मैं आपको एक और example देख देख के समझाते हैं। I have played the piano since दो हज़ार। मैं पियानो दो मैं पियानो दो हज़ार सन से ही बजा रहा हूँ, सन से, इसमें भी से आया तो since, इसमें स्टार्टिंग में बता रखा है कितने वक्त से, किस टाइम पे हमने स्टार्ट किया था। स्टार्ट और since, ऐसे स्टार्ट ऐसे since, ये दोस्तों याद कर लीजिएगा। जिस जिस वक्त हमें स्टार्टिंग बता दी उसमें since प्रयोग होगा, और कितने देर से हो रहा है उसमें हमें For लग जाएगा। देखिए, I have played the piano for five years, हमें इसमें बताया नहीं है, पर फाइव ईयर्स हमें बता रखा है इतने देर से, इस ड्यूरेशन बता रहा है इसके ना, टाइम की ड्यूरेशन, जिसमें For का प्रयोग होगा। दोस्तों समझने के बाद प्रैक्टिस की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, इसलिए मैं आपके लिए क्यूज़ लाया हूँ। और आपको सामने स्क्रीन पर कुछ क्यूज़ दिख रहे होंगे, फाइव क्यूज, आप इनको जल्दी से फिल कर लीजिए, वीडियो को पॉज कर लीजिए। उसके बाद मैं वीडियो के एंड में इन सब के आंसर भी बता रखा हूँ, तो आप देख लीजिएगा आपके आंसर सही है या गलत। तो दोस्तों प्लीज़ एक वीडियो पर लाइक और प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना।